Hello friends, welcome to Satya at kitchen. आज मैं आपके साथ Turkish Bread की रेसिपी share करने जा रही हूँ, इसलिए बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं। इसमें जो भी सामग्री है वो आपके घर में है, ये मुझे पता है, इसलिए मैंने आपके साथ ये रेसिपी share की है ताकि आप इसे आसानी से बना सकें। सिर्फ एक सामान को छोड़ करके आपके पास सारी चीज़ें हैं। चलिए पहले रेसिपी देखते हैं। तो Turkish Bread बनाने के लिए मैंने लिया है दो कप maida. अब इसमें मैंने नमक डाला है एक चम्मच, यानी कि आपके स्वाद के अकॉर्डिंग। तो आप ये काम पहले कर लीजिएगा, यानी अभी जो मैं कर रही हूँ, सबसे पहले गुनगुना गर्म पानी ले लीजिएगा और उसमें दो चम्मच मैंने ड्राई यीस्ट डाला है। तो ड्राई यीस्ट हम सबके घर में नहीं होता है, आप ये अपने आसपास के कहीं भी शॉप से ले सकते हैं, ऑनलाइन भी मिलता है ये। तो इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ड्राई यीस्ट का। तो ये वाला काम आप सबसे पहले कीजिएगा। यहाँ पे क्लिप थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, तो ये काम जो है जैसे उसे अच्छे से ड्राई यीस्ट को फूलने दे दीजिएगा, उसके बाद maida आप निकालिएगा। तो यहाँ पे नमक और maida को मैंने मिला दिया। ये अच्छे से दो चार मिनट उसे कप में ड्राई यीस्ट को रहने देना है ताकि वो अच्छे से फूल जाए। उसके बाद इसे इसमें डालना है और इसे हाथ से, चम्मच से जैसे भी लगता है आप इसे मिला दीजिए एक बार बहुत अच्छे से। अब यहाँ पे पौना कप मैंने गुनगुना गर्म दूध लिया है और मैं इसे दो बार में करके डाल रही हूँ और इसे भी बहुत अच्छे से मिला रही हूँ। तो अब आप देख ही सकते हैं, नान तो आपने खाया है ना, नान में भी तो यही चीज़ें करते हैं हम। तो बस सारी चीज़ें मैंने बताया कि कुछ भी घबराने की चीज़ नहीं है इसमें। नाम से बिल्कुल मत घबराइएगा, ऐसा ना लगे आपको कि ये नाम सुने और आपने वीडियो ही ना देखा हो। एक बार आप ज़रूर देखिएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको लगेगा कि ये क्या, आप तो नान बनाने जा रहे हैं, आपको ऐसा लगेगा, लेकिन अभी देखते जाइए, वीडियो पूरा देखिए। अब यहाँ पे इसे मैंने मिला दिया, अच्छे से गूंध लिया, लेकिन ये हाथ में चिपक रहा था तो यहाँ पे मैंने लिया है ऑलिव ऑयल। ये भी नहीं होता है हम सब के घर में क्योंकि हम लोग रिफाइंड ऑयल यूज़ करते हैं या मस्टर्ड ऑयल। तो यहाँ पे आपको ऑलिव ऑयल ही लेना है और या फिर आप इसकी जगह पे घी भी यूज़ कर सकते हैं, घी तो होता ही है। तो इसे मैंने दो बार करके, एक बार थोड़ा सा ले करके पहले इसे गूंध लिया थोड़ा सा एक मिनट के लिए, उसके बाद बचा हुआ ऑलिव ऑयल मैंने इसके ऊपर लगा दिया, चारों तरफ से अच्छे से फैला दिया। फैलाने के बाद इसके ऊपर मैंने एक ढक्कन रख दिया और एक घंटे के लिए इसे रखना है ताकि एक घंटे में ये बहुत अच्छे से साइज़ में बिल्कुल डबल हो जाए। तो अब इसे, ये काम भी हो गया। अब उधर मैंने लिया है आठ दस लहसुन की कलियां ले ली हैं बड़ी-बड़ी और इसे मैं इस तरह से बहुत ही बारीक चॉप करूँगी। तो लहसुन भी हमारे घर में होता है। और आपको, आपने गार्लिक नान खाया होगा ना, तो गार्लिक नान में भी तो हमें सेम चीज़ ही यूज़ करते हैं। तो अभी सबसे पहले इसे बारीक कर लेना है।
तो ये जो Turkish Bread है ना, आपने अगर एक बार भी बना लिया ना, बड़े बच्चे बुज़ुर्ग कोई भी हो, किसी को भी एक बार खिला दिया ना, इसके फ़ैन हो जाएंगे, दीवाने हो जाएंगे वो। तो अब यहाँ पे मैंने लिया है धनिया का पत्ता। देखते जाइए, कोई भी चीज़ ऐसा नहीं है कि ये तुर्किश में ही होता है, <laughs> ये हमारे घर में होता है। अब यहाँ पे मैंने लिया है बटर। तो बटर मेरे पास इतना ही पड़ा था, और होता तो सिर्फ मैं बटर यूज़ करती। तो इसे ज़्यादा क्वांटिटी में करने के लिए मैंने इसमें लिया है ऑलिव ऑयल डाला है दो चम्मच, और चॉप किया हुआ लहसुन, धनिया का पत्ता, और यहाँ पे मैंने चिली फ्लेक्स लिया है। तो चिली फ्लेक्स जो है आपके घर में सूखी लाल मिर्च होगी, साबुत लाल मिर्च, उसे एक बार मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लीजिए। और इसी तरह से दरदरा सा कूटा हुआ जो आप पिज़्ज़ा में डालते हैं, तो इसे इन तीनों चीज़ों को मिला करके बहुत अच्छे से मिक्स करके रेडी कर लीजिए, ताकि आप जब उसे यानी ब्रेड बनाएं, Turkish Bread बनाएं, तो बहुत ही आसानी से बन सके। तो मैंने यहाँ में मुझे थोड़ा टाइट लग रहा था ये, यानी जो बटर था वो थोड़ा कम था और चिली फ्लेक्स मैंने थोड़ा सा ज़्यादा मिलाया, क्योंकि इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आता है बटर का, लहसुन का, चिली फ्लेक्स का, धनिया के जो पत्ते हैं उसके बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो मैंने अपने स्वाद के अकॉर्डिंग इसे थोड़ा तीखा ज़्यादा करके रेडी कर लिया है। अब एक घंटा हो जाने के बाद वापस से आप देख सकते हैं इसका साइज़ कितना फूल गया है। सेम चीज़ नान में भी होता है। जब हम नान आप अगर मेरा नान वाला वीडियो देखिएगा तो अब तक ये बिल्कुल उसी तरह से चल रहा है, ये वीडियो जैसा उसमें तैयार किया था बिल्कुल उसी तरह से। अब इसे भी वापस से इस तरह से थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, एक मिनट तक इसे अच्छे से गूंध लीजिए। अब यहाँ पे इसे मैंने पाँच छः के आसपास में ये बना, तो इसे मैंने गोली मतलब लोइयाँ बना बना करके इस तरह से एक प्लेट में बना के मैंने रख लिया। अब तक का जो स्टाइल है, अब तक का जो भी चीज़ मैंने किया वो सब कुछ नान से मिलता जुलता है। लास्ट में इसका स्टाइल थोड़ा सा जो है इसे इस, इसके स्वाद को यूनिक बनाता है और तब जाके ये Turkish Bread बन जाता है। तो अब इसे हम मैंने बेल लिया है। पहले सूखा maida चकले पे डाला, फिर इसे बहुत अच्छे से सूखे मैदे से लपेट लिया और उसे मैंने बेल लिया है। तो बेलना भी बिल्कुल उसी तरह है जैसे कि हम नान बनाते हैं, यानी कि बहुत पतला नहीं बनाना है इसे। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस।
और मैंने यहाँ पे आपके लिए एक ही चीज़ का दो दो क्लिप ऐड किया है, यानी दो नान बना के दिखाया है आपको, मतलब ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो इसके लिए। तो ये रेडी हो गया। अब तवा को किया है गर्म, मीडियम फ्लेम को रखा है मैंने और इसे डाल दिया उसके ऊपर। तो फ्लेम को बिल्कुल हाई भी नहीं करना है और तवा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से जो है ब्रेड जब ऊपर से छोटे-छोटे से बबल्स आ गए तो इसे पलट दिया और दूसरी साइड में थोड़ा सा ज़्यादा यानी कि थोड़ा सा डार्क स्पॉट्स आ जाने चाहिए, इस तरह से इसे सेंकना है। फिर इसे पलट दिया और अब पलटे से इसे मैं सेंक दूंगी, यानी प्रेस करूंगी और इस तरह से इसे बहुत अच्छे से फुलाने की कोशिश करूंगी। तो पहली बार आपने देखा होगा कि आपकी पहली रोटी बिल्कुल नहीं फूलती है। पूरी भी बनाते होंगे ना तो पहली पूरी पूरी तरह से फूलती नहीं है। तो इसकी वजह से ही एक और ब्रेड मैंने आपको बना के यहाँ पे भी दिखाना है ताकि आपको ये पता चल सके कि ये कितना अच्छा बनता है। तो ये रेडी हो गया। आप देखिए एक और ब्रेड मैं बना के दिखा रही हूँ आपको। बस इस तरह बबल्स देखें, इसे पलट दें। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा स्टाइल चेंज हो गया, यानी इसे मैंने ड्राई ही रखा है, यहाँ पे नहीं लगाना है कुछ भी। नान में तो हम इसे पानी लगाते हैं एक साइड से, लहसुन और धनिया का पत्ता इसके ऊपर चिपकाते हैं, फिर इसे तवा उल्टा करके सेकते हैं या तवा पे ही सेकते हैं। तो अब थोड़ा सा स्टाइल अब देख रहे हैं यहाँ पे चेंज हो गया ना, अब यहाँ पे रोटी की तरह हो गया, ये रोटी की तरह हम इसे सिर्फ तवे पर सेंक रहे हैं। तो नाम से बिल्कुल नहीं घबराना है, इसे बहुत आसान रेसिपी है और इतना लाजवाब कि इसका कोई जवाब ही नहीं है, ये अपने आप में ही है ये। अब जो मिक्सर मैंने तैयार किया था वो इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ। बस नान के ऊपर भी इस तरह से लगाते हैं, बहुत बार इस तरह से आप बटर और गार्लिक और ये सब चीज़ें लगाते हैं। यहाँ पे मैंने अब इसे लगाया है ऊपर से बहुत अच्छे से। लगाने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करना है, कम कम कुछ भी नहीं लगाना है, खाना है क्योंकि हम इसे ऐसी रेसिपी को हम डेली नहीं खाते है ना। अगर आपका मन करेगा तो आपको स्वाद इतना अच्छा लगेगा कि आप इसे जब आपका दिल करेगा तब तो आप निश्चित तौर पे इसे घर पर बनाना ही चाहिएगा। लेकिन इसलिए मैं कह रही हूँ कि कोई भी चीज़ इसमें स्किप ना करें और ब्रेड और ये सारी चीज़ें लगाने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। तो इस तरह से मैंने इसके ऊपर लगा दिया है और मैं बता रही हूँ कि ये आपके घर में कोई भी हो, घर की बात तो किसी को भी बहुत पसंद आएगा, ये बहुत लाजवाब है। तो देर किस बात की, रेसिपी तो मैंने share कर दी, अब आपको बनाना है और खा करके मुझे बताना है। और मुझे पता है ये आपको अच्छा लगेगा ही लगेगा। जब आपको ये अच्छा लगता है तो एक काम और करना है, मेरे वीडियो के नीचे लाइक करना है, इसे share करना है ताकि दूसरे लोग भी इसे बना सकें। चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।